Hello everyone, welcome to Knowledge IQ. मैं हूं Shashank Lakhera और अगर आप हमारे channel पर नए हो तो channel को जो है बिल्कुल सब्सक्राइब कर दो। देखो आज के समय पूरे POK में, मतलब पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर में आपको मेजर प्रोटेस्ट देखने को मिलेंगे। लोग पाकिस्तान की सरकार के खिलाफ विरोध कर रहे हैं और सिंपली लोग यहाँ पे ये कह रहे हैं कि हम पाकिस्तान के साथ जो है बिल्कुल यहाँ पे रहना नहीं चाहते, हम पाकिस्तान में शामिल ही नहीं होना चाहते। लेकिन अब आप यहाँ पे ये भी बोल सकते हो कि अभी POK जो है पाकिस्तान के अंडर में है, मतलब पाकिस्तान ही उसको यहाँ पे एडमिनिस्टर करता है। देखो एडमिनिस्टर ज़रूर करता है, लेकिन पाकिस्तान का पूरा कंट्रोल आपको देखने को मिलेगा नहीं। POK में जो है इलेक्शन भी होते हैं और POK का अलग एक प्राइम मिनिस्टर भी होता है, ठीक है। तो बेसिकली POK में अगर आप देखोगे तो प्रॉपर इलेक्शंस होते हैं, यहाँ पे जो है प्राइम मिनिस्टर चूज किया जाता है। लेकिन पाकिस्तान की सरकार जो है फिफ्टींथ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल यहाँ पे लेके आने वाली थी, जिसमें पाकिस्तान जो POK की जो ऑटोनॉमी है वो यहाँ पे ख़त्म की जाएगी, मतलब उसके पास उतनी ऑटोनॉमी नहीं होगी और प्रॉपर जो है प्रोविंस बना दिया जाएगा, मतलब एक प्रांत जो है बना दिया जाएगा। लेकिन देखो POK के लोग यहाँ पे ये कहते हैं कि हम जो है बिल्कुल पाकिस्तान में शामिल नहीं होना चाहते। उसका रीज़न यहाँ पे ये है कि POK के लोगों को कोई फैसिलिटी नहीं दी जाती, उनको जो है बहुत ज़्यादा परेशानी होती है। और वैसे ही पाकिस्तान की स्थिति आपको पता ही है कितनी ख़राब इकोनॉमी जो है इनकी बिल्कुल डाउनफॉल पे यहाँ पे जा रही है और लोग जो है बिल्कुल पाकिस्तान की सरकार के अगेंस्ट में प्रोटेस्ट कर रहे हैं। अब देखो ये एएनआई का आर्टिकल भी है, Islamabad plans to undermine autonomy in POK stirs widespread protest. So basically Pakistan यहाँ पे ये चाहता है कि जो ऑटोनॉमी दी गई है ना, जो जिस तरीके से इनको कुछ अधिकार दिए गए, ये अपने डिसीजन यहाँ पे खुद ले सकते हैं, ये सब चीज़ें यहाँ पे हटाई जाएं और सिंपली जो है POK जो है उसको पाकिस्तान के अंडर में लिया जाए, मतलब पाकिस्तान जो है प्रॉपर यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेशन करेगा। और इसी को लेके POK के जो फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर रहे पीएम हैदर, उन्होंने यहाँ पे ये कहा कि अब POK के लोगों को एक साथ आके खड़े होने चाहिए और पाकिस्तान की सरकार से लड़ना होगा, नहीं तो ये जो है पूरे तरीके से POK को मर्ज कर देंगे पाकिस्तान में और हम कुछ भी नहीं कर पाएंगे। और देखो आपको पता ही है किस तरीके से जो फोर्सेज हैं, पाकिस्तान की फोर्सेज जो हैं बिल्कुल यहाँ पे किसी को नहीं छोड़ती, उनको जब भी यहाँ पे लगता है वो लोगों को मारती हैं, उनके घर भी यहाँ पे जलाए जाते हैं। इसके अलावा कई सारे वीडियोस आपने देखे भी हैं कि किस तरीके से जो POK के लोग हैं वो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी से जो यहाँ पे मदद मांगते कि हमारी मदद करो कि पाकिस्तान की सरकार जो है किस तरीके से हम पे अत्याचार कर रही है। ये प्रिंट का आर्टिकल भी है, only strong protest can save POK from becoming part of Pakistan. तो हाल ही में ये स्टेटमेंट दी है POK के प्राइम मिनिस्टर हैदर ने। नाउ डिस्कस करेंगे इस वीडियो में, काफी कुछ जो है आपको इस वीडियो में जानने को मिलेगा। उसके पहले POK का जो है मैप देख लो, तो मेनली ये आपको देखेगा इंडिया, देखो यहाँ पे है जम्मू एंड कश्मीर, ये एक्चुअली में लाइन ऑफ कंट्रोल है, ये देख रहे हो ना, ये लाइन ऑफ कंट्रोल है। बेसिकली ये जो पार्ट है ये इंडिया का है, लेकिन पाकिस्तान इसको इलीगली जो है कैप्चर करके रखा हुआ है। और देखो ये 1947 में ही इंडिया पाकिस्तान के बीच में प्रॉब्लम जो है शुरू हो गई थी। एक्चुअली में ये प्रॉब्लम उस समय इंडिया पाकिस्तान के बीच में नहीं थी, ये एक्चुअली में थी कश्मीर और पाकिस्तान के बीच में, क्योंकि वो चाहते थे कि पूरा पूरा कश्मीर जो है पाकिस्तान में चला जाए। लेकिन अगर जो हरि सिंह जो वहाँ के राजा थे कश्मीर के, वो पहले इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन साइन कर देते तो शायद ये पोजीशन नहीं बनती। लेकिन देखो जब यहाँ पे वॉर बढ़ गया ना तो नेहरू जी जो है यूनाइटेड नेशंस पहुंच गए और उसने यहाँ पे एक ट्रूस एग्रीमेंट ले आया कि ये ये बातें जो है माननी होंगी। उसके बाद जो है आप लोग जो है मतलब जो इलेक्शंस है यहाँ पे बाईपोल्स कराए जाएंगे POK में, कश्मीर में। लेकिन इन्होंने यहाँ पे ये कह दिया था यूनाइटेड नेशन में कि जिसकी फोर्सेस जहाँ पे है वो वहीं पर रहेंगी और उसी को जो है टेम्पररी बॉर्डर मानी जाएगी। तो ये फोर्सेस जो है यहाँ पे रह गई और इलीगली जो है पाकिस्तान ने इसको ऑक्यूपाई करके रखा हुआ है। ना देखो अब आज के समय क्या हो रहा है कि पाकिस्तान की सरकार यहाँ पे फिफ्टींथ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट जो है लेके आई है। वो यहाँ पे ये कहती है कि भैया हम जो POK को पूरे तरीके से पाकिस्तान पे यहाँ पे मर्ज करेंगे, जिस तरीके से बाकी प्रोविंस है पाकिस्तान में, मतलब बलूचिस्तान है, पंजाब है, इसी तरीके से POK को भी जो है ये यहाँ पे क्या बनाएंगे, एक जो है प्रांत यहाँ पे बनाएंगे। अब देखो यहाँ पे इसी को देखते हुए बहुत सारी रैलीज हुई, लोगों ने जो है यहाँ पे रोड को ब्लॉक कर दिया, कई बार तो यहाँ पे इन्होंने यूनाइटेड नेशंस के व्हीकल को भी रोका, क्योंकि देखो वहाँ के लोग बहुत ज़्यादा परेशान हैं, उनके पास रोजगार भी नहीं है और पाकिस्तान की सरकार जो है उतना POK पे ध्यान भी नहीं देती, उनको जो है बहुत ज़्यादा परेशान भी किया जाता है। तो इसी तरीके से आपको कई सारी जगहों पे जो है प्रोटेस्ट देखने को मिलेंगे। अब देखो रिसेंट अपडेट के हिसाब से यहाँ पे ये बताया जाता है कि जिस तरीके से कॉन्स्टिट्यूशनल में अमेंडमेंट कर रहे हैं तो POK के जो प्राइम मिनिस्टर हैं फारूक हैदर, वहाँ आपको अलग प्राइम मिनिस्टर देखने को मिलेंगे। देखो सिंपली जो कश्मीर का मुद्दा है ना, जैसे POK आप जिसको कहते हो ना, वैसे ही आपको सिंपली एक हांगकांग भी देखने को मिलेगा। हांगकांग भी सिंपली ऐसा ही है, मतलब उसके पास ऑटोनॉमी तो है, जिस तरीके से एक समय कश्मीर था, कश्मीर के पास आर्टिकल 370 था, वैसे ही हांगकांग के पास भी आपको ऑटोनॉमी देखने को मिलेगी। लेकिन जो ऑटोनॉमी है उसको जो है प्रॉपर तरीके से भारत सरकार ने जो है ख़त्म कर दिया था जब जम्मू कश्मीर को यूटी बना दिया था 2019 में। अब देखो जो POK के प्राइम मिनिस्टर है फारूक हैदर, वो यहाँ पे ये कहते हैं, ये पूर्व प्राइम मिनिस्टर हैं, कि हमको जो है जिस तरीके से ये यहाँ पे अमेंडमेंट्स पे अमेंडमेंट किए जा रहे हैं ना, तो POK को जो है एक प्रोविंस बनने से बिल्कुल हमको यहाँ पे रोकना है और हम जितने जम के विरोध करेंगे हमारी टेरिटरी जो है यहाँ पे बच पाएगी। और अगर एक बार हम पाकिस्तान में शामिल हो गए, मतलब पाकिस्तान की जो सरकार है उसने इसको एक प्रांत बना दिया, उसके बाद हमारे हाथ में कुछ भी नहीं होगा, हमको बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम जो है फेस करना पड़ेगी। तो अभी के लिए मैं आपको बता दूं कि पाकिस्तान में बहुत ही मेजर प्रोटेस्ट देखे जा रहे हैं और देखो POK में खासकर प्रोटेस्ट होते ही हैं, वहाँ के लोगों के पास उतने रोजगार है नहीं, पाकिस्तान की सरकार ध्यान देती नहीं है, वो भारत की सरकार से यहाँ पे मदद मांगते कि नरेंद्र मोदी जी हमारी मदद करो। ऐसे कई सारे वीडियोस जो हैं आपको देखने को मिलेंगे, ट्विटर पे ट्वीट जो है होती रहती है। तो अभी के लिए मैं आपको बता दूं कि POK जो है कभी भी पाकिस्तान में बिल्कुल शामिल नहीं होने वाला। और ये जो प्रोटेस्ट है ना, चौबीसवीं बार आप सोच के देखो, ट्वेंटी फोर्थ टाइम जो है पाकिस्तान की सरकार ने यहाँ पे कोशिश करी है कि POK को जो है प्रोविंस बना दे, लेकिन पाकिस्तान की सरकार जो है बिल्कुल यहाँ पे फेल हो गई। तो एट लास्ट I hope कि आपको जो है इस वीडियो में काफ़ी कुछ जानने को मिला होगा। आप अपने ओपिनियन लिखिएगा जरूर। इसी के साथ ये तंत्र वीडियो का सुनने के लिए बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।